हेलो फ्रेंड्स मीनु कीचन और गार्डन जो उनमें आपका स्वागत है तो दोस्तों मैं फिर आ गई हूँ आपके लिए प्यारे से प्लांट का वीडियो लेकर आज हम जिस प्लांट पर बात करेंगे दो दोस्तों उसका नाम है हिबिसकस यानि गुड हल चाइना रोज बहुत सारे नाम दोस्तों इस प्लांट के हैं और अलग अलग जगाओं पर अलग अलग वराइटी में ये जो प्लांट है वो मिलता है और बहुत सारे देशों में दोस्तों ये जो प्लांट है वो पाया जाता है और हमारे देश में दोस्तों इसकी बहुत सारी विराइटी है बहुत सारे देशी विराइटी में भी आता है हाईब्रीड विराइटी में भी आता है और छोटे फूल भी इसके आते हैं और sleeping hibiscus भी आता है दोस्तों जिसको मिर्ची गुढल कहते हैं तो इतनी सारी variety इस plant की हैं दोस्तों अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस plant के season की तो ये जो plant है दोस्तों perennial plant है पूरे साल हरा भरा रहता है पूरे साल full देता है ये जो plant और बहुत ही खुबसरत plant है आज इसी plant की पूरी देखभल के बारे में मैं आपको बताऊंगी इसकी देखभल किस तरीके से आपको करनी है कि इस पर इतने सारे full और कलियां आए जिस तरीके से आप मेरे plant पर देख रहे हैं और आपको मैं दोनों ही variety दिखा रही हूँ रही हूँ hybrid variety भी और जो देशी variety है वो भी दोन क्योंकि ये dormancy से निकल जाता है निकलने के बाद ये जो अपनी growth है वो start कर देता है तो इसको क्या करना है दोस्तों आपने अच्छे से इसकी जो मिट्टी में खाद दे देनी है अब बात करते हैं दोस्तों जब आप इस plant को buy करके nursery से लेकर आते हैं तो तब आपने इसकी मि मिट्टी बनाने के लिए दोस्तों आप एक हिस्सा compost ले लीजिए एक हिस्सा मिट्टी ले लीजिए एक हिस्सा आप इसमें बालूरेत मिला लीजिए और दो मुठी के लगभग दोस्तों आप इसमें नीम खली जरूर डाल दीजिए क्योंकि नीम खली दोस्तों प्लांट को फंगस की अटेक से बचाएगी इस प्लांट में दोस्तों इंसेक्ट का अटेक जादा होता है समर सीजन में तो बहुत ही जादा होता है तो आप ध्यान रखिएगा नीम खली अगर आप प्लांट की मिट्टी में मिला देंगे तो उतना अटेक नहीं हो पाएगा और दूसरा दोस्तों धूप की requirement की बात कर लेते हैं तो धूप इस प्लांट को बहुत ज्यादा चाहिए जितना तेज धूप में आप प्लांट को रखेगे उतने धेर सारे फूल ये प्लांट आपको देगा इसके लिए इससे धूप बहुत जरूरी है तो इसे धूप में आपने रख प्लांट्स को अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसको पानी देना है मिट्टी ड्राइ देखे तब पानी इसको डेली दीजिए क्योंकि समर में पानी की रिक्वार्मेंट जादा होती है प्लांट्स को अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस पर जो इंसेक्ट का अटेक होता उसके लिए आपने क्या करना है तो उसके लिए दोस्तों आप नर्सरी से नीम ओयल भी ला सकते हैं बजार से नीम ओयल का स्प्रे ला सकते हैं और नीम ओयल का भी छिड़काविस पर कर सकते हैं अगर वो न जान रखिएगा दोस्तों शाम के समय आप अपने प्लांट पर स्प्रे कीजिएगा ताकि रात भर वो रहे और सुबह तक आपके जो इंसेक्ट है वो सारे मर जाएं और सुबह आपने शावर करके इस प्लांट पर पानी अच्छे से दे देना है ताकि सोप हट जाए तो ऐसा आप अगर करेंगे इस तरीके से केयर करेंगे तो आपका जो प्लांट है दोस्तों बहुत ही हेल्दी रहेगा मेरे इस तरीके से आप केयर कीजिएगा अपने हिबिसकस प्लांट की अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस प्लांट की कलियां बहुत जादा गिरती है बहुत सार दूसरा दोस्तों आपने खाद भी अच्छे से नहीं मिलाई हुई है तो वो भी एक रीजन होता है तीसरा रीजन ये भी होता है दोस्तों आपने प्लांट को धूप में नहीं रखा हुआ है ये सारे रीजन है और अगर ये सारे काम आपने किये हुए हैं उसके बाद भी ऐसा हो रहा है तो उसके लिए दोस्तों आपने क्या करना है अपने प्लांट में हर 15 डेस पर गुडाई करके लिक्विट फर्टिलाइजर देना है और लिक्विट फर्टिलाइजर के लिए दोस्तों आप चाय पत्ती का जो पानी होता है उसे उबाल कर अपने प्लान्ट में दीजियो, बहुत ही healthy आपका प्लान्ट रहेगा और एक चीज और कर सकते हैं दोस्तों आप अपने प्लान्ट में डी-ए-पी के जो दाने होते हैं दोस्तों, वो आप गुड़ाई करके दे सकते हैं प्लान्ट में अच्छे फूलों के लिए तो उससे भी बहुत अच्छे फूल आते हैं पोटेशियम की भी इस प्लांट को जरुरत होती है दोस्तों वो भी आप दे सकते हैं आप जो ओरेंज पील के छिलके होते हैं वो दे सकते हैं अपने प्लांट में डाइल्यूट करके पानी में और बनाना पील के जो छिलके होते हैं वो भी पानी में डाइल्यूट करके दे सकते हैं अपने प्लांट में तो ये सारी चीजे दोस्तों आप ध्यान रखेंगे तो आपका जो प्लांट है वो बहुत ही अच्छा होगा अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी प्रूनिंग की आपको इसकी शेप को कैसे मेंटेन करना है तो शेप मेंटेन करनी दोस्तों प्लांट की बहुत जरूरी है ऐसा नहीं कि प्लांट की एक टैनी बहुत लंबी जा रही है एक बहुत छोटी जा रही है तो प्लांट देखने में खुप सूरत नहीं लगता है तो शेप मेंटेन करने के लिए दोस्तों आपने क्या करना है फैब मन्त में हर टाइम पे आप प्लांट की प्रूनिंग नहीं कर सकते आपने feb month में या september month में ये दो महीने ऐसे होते हैं दोस्तों आप plant के अच्छे से hard pruning भी कर सकते हैं और soft भी कर सकते हैं तो ये 2 महीने में आप अपने plant को अच्छे से shape दीजिए बाकी फोड़ा बरसात में भी दोस्तों आप plant को shape दे सकते हैं तो उससे क्या होता है दोस्तो प्लांट को आप अगर अच्छे से शेप दे के रखेंगे तो प्लांट पर फूल जादा आएंगे कलियां जादा बनेंगी क्योंकि जो नई नई ब्रांचिस होती हैं दोस्तो नई नई शूट्स निकलती हैं प्लांट पर उसी पर कलियां बनती और फूल आते हैं तो इस चीज का आप ध्यान रखिएगा अपने प्लांट में आप देखी रहे हैं जैसे कि मेरे प्लांट पे खूब सारी धेर सारी आपको कलियां और फूल नजर आ रहे होंगे तो यह सब इसी लिए हैं दोस्तों कि मैं अपने प्लांट की जो है वो इसी मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी प्लांट के लिए तब ही आपको इतनी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे तो अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको पसंद आई है और मेरे चैनल से आपको कुछ भी फायदा होता है तो मेरे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा थेंक यू